क्रैकर्स टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़कर आप मेरे साथ काउंसलिंग प्राप्त कर सकते हैं हमारे CSIR exam के लिए। बस इतना ही नहीं, अगर आप तैयारी कर रहे हो CSIR exam की और सीरियस नोट पे प्रिपरेशन करना चाहते हो, मतलब आपको बुलेट प्रूफ प्रिपरेशन चाहिए, आपको चाहिए कि आप अपना एग्जाम दें और बिना किसी स्ट्रेस के कि आप पूरी तरह प्रिपेयर्ड हो। क्या आप ऐसा चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि एक ही जगह पे एक ही कोर्स में मेरे को क्लासेस भी मिल जाए, अच्छा जॉब करते हो या बाद में कभी छूट जाए क्लास तो देखना चाहते हो तो रिकॉर्डिंग्स भी मिल जाए, पीडीएफ और नोट्स मिल जाए सारे एरियाज के, ताकि मुझे बाकी चार पांच किताबें नहीं टटोलनी पड़े। आप चाहते हो कि आप इस एग्जाम में सेलेक्ट हो, प्रोबेबिलिटी उस चीज की बढ़े, तो CSIR SO और ASO के लिए हमने live batch along with books launch किया है। बुक्स भी आप अलग से ऐड ऑन कर सकते हो इस बैच में। अब ये सिक्स थाउजेंड ट्रिपल नाइन का तो दिख रहा है, इसमें दिन की दो क्लास होंगी, दो से पांच पहली और दूसरी क्लास होगी छह से नौ के बीच में। एडमिशन लेने के लिए और मेरी गाइडेंस प्राप्त करने के लिए, मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए और गाइडेंस प्राप्त करने के लिए आप VASULIVE admission discount code लगा सकते हैं। फोर थाउजेंड ट्रिपल नाइन का बारह महीने की वैलिडिटी का आपको कोर्स देखने मिलेगा, जहां पे दो सौ घंटों से ज्यादा live classes, lecture notes, practice sheets सब मिलेगा, जो भी आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए जरूरी है। अगर आप एग्जिस्टिंग studyiq के बैचेस के स्टूडेंट हो तो आप जरूर से मेरे से एडिशनल डिस्काउंट के लिए एग्जिस्टिंग यूपीएससी बैचेस में हो, और आपके पास ऑप्शनल बैच है, पी टू आई है, फाउंडेशन है, स्मार्ट कोर्स है, एनसीईआरटी है, ईपीएफओ था, तो आप मुझसे कनेक्ट करके और डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हो इस नंबर पे। For the new users and fresh users ये फोर थाउजेंड ट्रिपल नाइन का रहेगा VASULIVE कोड को इस्तेमाल करके। कोर्स की वैलिडिटी पूरी एक साल है, दो महीने लगातार आपको पढ़ाया जाएगा ताकि इस एग्जाम को क्लियर कर सको। और क्लासेस परसों से दोपहर दो बजे से शुरू हो रही हैं, तो you should not be late. सोलह तारीख है आज, अट्ठारह से क्लासेस शुरू हो रही हैं सुबह दोपहर दो बजे से। उससे पहले ज्वाइन करके अपनी प्रिपरेशन को राइट ट्रैक पर रख सकते हैं, so that you can beat the competition. देश में इकोनॉमिक पॉलिसी दो इंस्टीट्यूशन चलाते हैं। पहला हो गया आपका आरबीआई, जो देखता है मॉनेटरी पॉलिसी, मौद्रिक नीति। दूसरा हो गया आपका finance ministry, ministry of finance, जो देखता है आपका फिस्कल पॉलिसी, राजकोषीय नीति। यहां तक क्लियर हुआ। मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, प्लीज मेरे एक एक शब्द पे अपने कान अच्छे से फिक्स कर लेना। मॉनेटरी पॉलिसी कुछ टूल्स हैं, कुछ तरीके हैं जिनके बेसिस पर कोई सेंट्रल बैंक, कोई भी सेंट्रल बैंक, कोई भी देश की सेंट्रल बैंक, हमारे देश में कौन है सेंट्रल बैंक? आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। तो कोई भी सेंट्रल बैंक इन टूल्स का इस्तेमाल करके कंट्री के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ इकोनॉमिक ग्रोथ क्लियर हुआ, मनी सप्लाई, मनी सप्लाई को कंट्रोल करते हैं, जरूरत पड़ने पे बढ़ाते हैं, जरूरत पड़ने पे घटाते हैं। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करते हैं, महंगाई को। तो बेसिकली मॉनेटरी पॉलिसी एक ऐसा मेथड हो गया जो central bank of India RBI जो है, सेंट्रल बैंक का मतलब जो सारे बैंकों को रेगुलेट करेगा वो इंस्टीट्यूशन, जैसे यूएस में फेडरल बैंक है, फेडरल रिजर्व है पार्डन मी, इंडिया के अंदर सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ताकि हमारे देश का इकोनॉमिक सिस्टम सुचारू रूप से सिस्टमैटिकली चलता रहे, देश की इकोनॉमिक ग्रोथ हो और देश में मनी सप्लाई आसानी से मैनेज कर सके, जरूरत पड़ने पर देश के लोगों के पास, कंज्यूमर्स के पास, बिजनेसेस के पास पैसा अवेलेबल रहे। आरबीआई के हिसाब से मॉनेटरी पॉलिसी ये होती है। मॉनेटरी पॉलिसी में अलग-अलग मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट्स, तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि आप अलग-अलग गोल, जो भी आपका लक्ष्य है, महंगाई बढ़ानी है, घटानी है, मनी सप्लाई बढ़ानी है, घटानी है, उसको आप पूरा कर सकें। तो आरबीआई के पास ये पावर कौन से एक्ट से मिली है? आरबीआई एक्ट 1934 से मिली है आरबीआई को पावर कि वो हमारे देश की मॉनेटरी पॉलिसी रन इस तरीके से कर सकता है, जिसका ऑब्जेक्टिव है कि इंडिया का इन्फ्लेशन कंट्रोल रहे। कितना कंट्रोल रहे? देखो आरबीआई 2 से 6% के बीच में रखेगा। सर 2% क्यों, जीरो क्यों नहीं? क्योंकि एक डेवलपिंग इकोनॉमी में थोड़ी बहुत महंगाई तो होना। अब सोचो एक किसान है, हर साल उसे अपनी फसल 20 रुपए किलो पे बेचनी पड़ रही है, उसकी तो कोई ग्रोथ हो नहीं रही है। और प्राइवेट सेक्टर के अंदर सैलरीज बढ़ी जा रही हैं, सरकारी नौकरी में भी सैलरी बढ़ती है, बट उस किसान का भी तो सोचो, तो कुछ तो इन्फ्लेशन कुछ लेवल पे होना चाहिए, राइट। 2 टू 6% है बेटा, 4 से 6% नहीं है। आपने कहीं कुछ पढ़ा होगा उसमें आप कंफ्यूज हो रहे हो। 4 प्लस माइनस 2% आपने शायद पढ़ लिया होगा। प्लस माइनस 2 का मतलब दो में चार में 2 माइनस करो तो 2 हो गया, और 4 में 2 ऐड करो तो 6 हो गया। तो 2 से 6% की रेंज है जिसमें गवर्नमेंट के सामने आरबीआई को प्रूव करना होता है कि उन्हें इतने रेंज में महंगाई कंट्रोल करके रखनी है। टेक्निकली आरबीआई का एक इंस्टीट्यूशन है, RBI reserve bank of India एक ऐसी संस्था है जो इंडिया की मॉनेटरी पॉलिसी कंट्रोल कर रही है। अब ये खुद तो करेगी नहीं, इसके पास एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है जो कि उर्जित पटेल कमेटी, उर्जित पटेल अब एक्स आरबीआई गवर्नर हो चुके हैं। उर्जित पटेल कमेटी के रिकमेंडेशन के बेसिस पर 2015-16 में फैसला लिया गया। टेक्निकली 2016 से काम शुरू हुआ कि इंडिया में एक पर्सन आरबीआई के गवर्नर ही डिसाइड कर रहे हैं कि इंडिया में मॉनेटरी पॉलिसी कैसे चलेगी। अरे भैया इतना बड़ा देश है, इतनी डेवलपमेंट के रास्ते पे जा रहे हो, सिर्फ एक पर्सन के हाथ में छोड़ा हुआ है, डिक्टेटरशिप है क्या? तो एक प्रॉपर कमेटी होनी चाहिए, देखो जिसमें ज्यादा लोग होंगे, जो ज्यादा डिफाइंड पॉलिसीज बना सकेंगी। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई हमने आरबीआई एक्ट में अमेंडमेंट करके सेक्शन 45 ZB, 45 ZB, Z for zebra, B for Bombay, ये सेक्शन ऐड किया गया जिसमें 6 मेंबर्स की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई गई, जिसमें 3 मेंबर थे आरबीआई के एक्स ऑफिशियो मेंबर्स, मतलब ऑटोमेटिकली जो उस पद पर बैठा है वही उसका मेंबर बन जाएगा, और 3 मेंबर जो कि सेंटर गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। अभी जो 3 आरबीआई के लोग थे ये कौन थे? एक तरफ गवर्नर थे, एक हो गए आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर, राइट, और एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आरबीआई के, मतलब तीनों आरबीआई से होंगे। डेप्यूटी गवर्नर बनने के लिए देखो 4 टोटल डेप्यूटी गवर्नर होते हैं किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, 2 होते हैं ये जो आरबीआई ग्रेड बी का पेपर होता है ना इसके थ्रू, और 2 होते हैं जो, अ, इसके थ्रू, सेंटर गवर्नमेंट के अपॉइंटमेंट के थ्रू चुने जाते हैं, बेसिकली इकोनॉमिस्ट होते हैं, राइट। शक्तिकांत दास जी आईएएस ऑफिसर हैं, किसी भी गवर्नर को सेंटर गवर्नमेंट अपॉइंट कर सकती है, इसलिए उनको सेंटर गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया है। करंट एमपीसी कौन है भैया, ये बता तो दिया, 6 लोग हैं अभी, 3 आरबीआई के एक्स ऑफिशियो मेंबर्स हैं और 3 लोग सेंटर गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेटेड हैं, ये बता दिया ना मैंने। ये कौन हो सकते हैं? ये मैं भी हो सकता हूं, आप भी हो सकते हैं, जिनके पास economics का विशेष नॉलेज है, स्पेशलाइज्ड नॉलेज है, अच्छा खासा जीवन का तजुर्बा है। चलो हमारे पास तो उतना तजुर्बा नहीं है, बट जिनके पास अच्छा खासा जीवन का, economics का, एडमिनिस्ट्रेशन का, पब्लिक पॉलिसी का, स्टैटिस्टिक्स का तजुर्बा है, कॉलेज के प्रोफेसर्स, कॉलेज के डीन, जैसे हमारे दिल्ली स्कूल ऑफ economics की, अ, पम्मी मैडम, वो प्रिंसिपल होती थी, डीन होती थी। डीएसई का कोई है यहाँ क्लास में हमारे दिल्ली स्कूल ऑफ economics का, एनीबडी here? तो हमारी डीन होती थी, she was part of our monetary policy committee, right. तो 6 आपको मेंबर्स देखने मिलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर। तो मतलब आरबीआई कुछ तो करता है, आरबीआई इंडिया के अंदर मॉनेटरी पॉलिसी कंट्रोल करता है। मॉनेटरी पॉलिसी से क्या हो रहा है? मॉनेटरी पॉलिसी से हम कोशिश करते हैं इंडिया के अंदर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करें, महंगाई को जरूरत पड़ने पे बढ़ाएं और जरूरत पड़ने पे घटाएं। साथ साथ हम प्राइस स्टेबिलिटी, प्राइस स्टेबिलिटी समझते हो, चीजों के दाम, वस्तुओं के दाम, गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस को स्टेबल रखने की कोशिश करें, which is basically linked with inflation. देखो इन्फ्लेशन, महंगाई अगर आपको कंट्रोल करनी है, अभी जैसे गवर्नमेंट नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी लेकर आई, क्यों लेकर आई? लॉजिस्टिक सेक्टर, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में जो बहुत पैसा वेस्ट हो रहा है उसको हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें, ट्रांसपोर्टेशन को बेहतर बनाएं। चाइना में 8 से 10% कॉस्ट आती है ट्रांसपोर्टेशन की, इंडिया में ये 16 से 18% है, 16 टू 18%। ये जो वेस्टेज हो रहा है पैसे का ट्रांसपोर्टेशन पे, इसको कम करना है, ट्रांसपोर्टेशन चीपर बनाओ, कन्वीनियंट बनाओ। तो हम अगर ऐसी चीजों को सॉल्व करेंगे, इसके साथ डिमांड साइड इश्यूज, कई सारे इश्यूज हैं, उनको हम रिजॉल्व करेंगे। अभी इन्फ्लेशन की पूरी क्लास होगी, उसमें मैं समझाऊंगा क्या-क्या इश्यूज आते हैं। तो अल्टीमेटली आपको देखने मिलेगा कि प्राइस स्टेबिलिटी इंडिया के अंदर बनी रहेगी। बच्चे, इकोनॉमिक ग्रोथ हमारे देश की बढ़ाएंगे इस तरीके से। इकोनॉमिक ग्रोथ कब बढ़ेगी? इकोनॉमिक ग्रोथ तब बढ़ेगी जब इंडिया के अंदर अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस को, बिजनेसेस को टाइम पे लोन का पैसा मिलेगा, लोन मिलेगा तो वो अल्टीमेटली अपने बिजनेस की ग्रोथ में लगा सकते हैं। अगर इंडिया के एक्सपोर्टर्स और इंडिया के बिजनेसमैन अच्छा पैसा कमाएंगे, इंडिया की तरक्की होगी। हम एक्सचेंज रेट को भी, एक्सचेंज रेट समझते हो, डॉलर रुपी का एक्सचेंज रेट हो गया, हम उसको भी मैनेज करके रखना चाहते हैं। आरबीआई उसमें भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो मुद्दे की बात जो समझा रहा हूं मैं आपको कि इन सारी चीजों को स्टेबलाइज आरबीआई करता है इंडिया में। आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू इंडिया में चेंजेस क्रिएट करता है। मॉनेटरी पॉलिसी दो तरीके से हो सकती है, एक हो सकती है बाबू कॉन्ट्रैक्शनरी और एक हो सकती है एक्सपेंशनरी। अब नाम से ही क्लियर हो रहा होगा, कॉन्ट्रैक्शनरी मतलब आरबीआई कुछ घटाने की कोशिश कर रहा है, कुछ कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है, कुछ रिड्यूस करने की कोशिश कर रहा है, और एक्सपेंशनरी मतलब कुछ बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। तो पहले एक्सपेंशनरी हम समझते हैं। एक्सपेंशनरी का मतलब है जब हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ आरबीआई चाहता है एक्सपैंड हो। कैसे एक्सपैंड होगी? बिजनेसेस ठप पड़े हैं, लोगों के पास पैसा नहीं है, रिसेशन आ रखा है, मंदी आ रखी है। कैसे करेगा आरबीआई इस टाइम पे हमारे देश में इकोनॉमिक ग्रोथ को एक्सपैंड? इकोनॉमी के अंदर ज्यादा से ज्यादा पैसा इंजेक्ट करके, इकोनॉमी में और मनी और पैसा हमारी मार्केट के अंदर, हमारी इकोनॉमी के अंदर इंजेक्ट करते हुए। अगर किसी कंट्री में रिसेशन या स्लो डाउन या मंदी के हालात हैं तो उस टाइम पे मॉनेटरी अथॉरिटी हमारे देश की Reserve Bank of India expansionary monetary policy अपनाती है, इख्तियार करती है, जिससे हमारे देश में इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़े। अब ये कैसे करेगा? आरबीआई इंटरेस्ट रेट कम कर देगा। जो शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट होता है जिसको रेपो रेट कहते हैं। रेपो, रेपो क्या है? ये रेपो, रेपो क्या है? रेपो मतलब री और पो, री मतलब रीपर्चेस, पो का मतलब रीपर्चेस और पीओ का मतलब ऑब्लिगेशन। रीपर्चेस ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन का मतलब समझो कि मैंने आपको कोई चीज बेच दी, मैंने आपको अपनी पानी की प्यारी सी बोतल बेच दी, ये ले लो, और मैंने बोला एक महीने के बाद वापस खरीद लूंगा तुमसे, तो मैं रीपर्चेस कर लूंगा, और ये मेरी ड्यूटी है कि मुझे तुमसे बोतल खरीदनी ही पड़ेगी। तो ये हो गया रीपर्चेज ऑब्लिगेशन। शॉर्ट टर्म के लिए, एक साल से कम समय के लिए ऐसे इंटरेस्ट रेट्स यूज होते हैं। इनके बारे में अभी आ रहा हूं, इसी पे आ रहा हूं। लॉन्ग टर्म के लिए बैंक रेट यूज किया जाता है। तो जो एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी है इसमें ये इंटरेस्ट रेट कम करेंगे। सर इंटरेस्ट रेट कम करने से अप, सानू की सर अपन को क्या फायदा? ओ यार, आप और मेरे जैसे लोग बैंक के पास जाएंगे कुछ भी लोन लेने के लिए, whatever loan we want to take from bank, let's say पहले सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट था, अब छह परसेंट पड़ेगा, अब पांच परसेंट पड़ेगा, तो आपको कम इंटरेस्ट रेट में लोन मिल रहा है। तो you will you be incentivized और नॉट? आप लेना चाहोगे ना लोन, आप उधार लेना चाहोगे, फिर उसको स्पेंड करोगे, first you will borrow then you will spend the money, isn't it?
तो बस मुद्दे की बात जो बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं बच्चे आप सबको, वो यही तो है कि इस तरीके से एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी जब आरबीआई क्रिएट करना चाहता है तो इंटरेस्ट रेट घटा देता है, जिससे हमारे देश के अंदर, इकोनॉमी के अंदर मनी सप्लाई बढ़ जाए, लोगों को लोन देंगे, लोग उससे घर खरीदेंगे, गाड़ी खरीदेंगे, बिजनेस शुरू करेंगे, तो मनी सप्लाई, पैसे का फैल, फैलाव बढ़ेगा और अल्टीमेटली कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ेगा। आप और मेरे जैसे लोग कंज्यूम करेंगे, खर्चेंगे पैसा, हम लोग स्पेंड करेंगे, हम लोग इन्वेस्ट करेंगे बिजनेसेस के अंदर। तो लोअर इंटरेस्ट रेट का मतलब है बिजनेसेस और इंडिविजुअल्स को फेवरेबल, पहले से फेवरेबल, पहले से बेटर इंटरेस्ट रेट पर लोन मिल रहा है। अब यही कॉन्ट्रैक्शनरी में क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शनरी का मतलब कि मार्केट में हालात हैं खराब, मार्केट में हालात हैं खराब, ऐसे केस में आरबीआई इंटरेस्ट रेट घटाएगा नहीं, क्या करेगा? बढ़ा देगा, ताकि मार्केट के अंदर जो भी पैसा है, जो मनी सप्लाई है, उसको एक्सट्रैक्ट कर सके। मार्केट के अंदर पैसा जो फैला हुआ था, जो बाढ़ आ रही थी, उसको समेटे, उसको रोके, उसे कॉन्ट्रैक्ट करे, उसे रिड्यूस करे। कॉन्ट्रैक्शनरी मतलब रिड्यूस करना है। इसके लिए इससे क्या होगा? इन्फ्लेशन कम होगा, महंगाई कम होगी, लोगों को लोन मिल नहीं पा रहा, लोगों के पास पैसा है नहीं, कंजम्पशन कम कर रहे हैं, तो पहले से जो चीजों के दाम बढ़ते जा रहे थे वो कंट्रोल होने लगेंगे। लोगों के पास पहले बहुत ज्यादा पैसा होता था, बहुत खर्च रहे थे वो पैसा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर रहे थे, उस वजह से महंगाई बढ़ती गई, बढ़ती गई। अब आप ये इंश्योर कर रहे हो कि लोग उतना पैसा ना खर्चे, क्योंकि लोगों के पास पैसा ही नहीं है, they are not having enough money to take, to consume, bank भी लोन नहीं दे रहा। इसका एक नुकसान ये हो सकता है कि इससे अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ सकती है। बिजनेसमैन भी तो कह सकते हैं हमारे पास तो पैसा पे करने के लिए ही नहीं है, तुम्हें हमें बिजनेस बंद करना पड़ेगा। इससे इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो हो सकती है और इससे अल्टीमेटली इकोनॉमी के अंदर जो चीजों के दाम है वो गिरने लगेंगे, तो prices of the products can reduce. तो ये वही बात हो गई कि आ-, लगी है आग मार्केट में, आप उसे बुझा रहे हो, आप उस पर पानी डाल रहे हो कॉन्ट्रैक्शनरी फिस्कल पॉलिसी के थ्रू, इंटरेस्ट रेट बढ़ाकर। I think ये ज्यादा मुश्किल था नहीं। तो ये भैया आरबीआई का मुख्य काम है। ये कैसे करता है आरबीआई? अपने मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क के through, time to time basis में, मतलब हर तीन-तीन महीने में, वैसे तो उससे भी ज्यादा बार मिल सकता है आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, उससे भी ज्यादा बार मुलाकात कर सकता है, बट हर तीन-तीन महीने में इसको मीटिंग करनी होती है। अच्छा, मान लो 2 से 6% के बीच में महंगाई कंट्रोल करनी है, ये चली गई 7%, तीन महीने पूरे हो गए, आरबीआई ने चेंजेस किए पर तीन महीने पूरे हो गए, फिर तीन महीने और पूरे हो गए, फिर तीन महीने और पूरे हो गए। इनको क्या कहते हैं तीन महीने के टाइम को? क्वार्टर नहीं, क्वार्टर सुन के मुझे पता है कुछ लोग कुछ और सोचने लगते हैं, ये वो वाला क्वार्टर नहीं है दोस्त, तीन महीने तिमाही, थ्री थ्री मंथ्स के गैप के बाद टोटल अगर तीन क्वार्टर्स निकल गए तो इनको एक मेमोरेंडम के तहत गवर्नमेंट को बताना होगा कि हम असफल रहे, we were unsuccessful in ensuring the inflation was within range, हम उसे नहीं कंट्रोल कर पाए, दो से छह परसेंट के बीच में हम नहीं रख पाए, तो ये हमारे से दिक्कत हुई, गलती हो गई, राइट। टेक्निकली स्पीकिंग कि क्वार्टरली बेसिस पर ये रिव्यू करते हैं, ये रिव्यू क्वार्टरली बेसिस पे करते हैं, साल में मिनिमम मतलब छह सात आठ बार तो मिल ही लेते हैं, बाई मंथली इनकी मीटिंग्स होती हैं, क्वार्टरली भी हो सकती हैं, बट मैं बता रहा हूँ बहुत रेगुलरली मीटिंग होती रहती है इनकी, once in a month, once in two months होती रहती है, bi monthly, quarterly they meet and they communicate what to what can be the solution. इस पूरे प्रोसेस को कहा जाता है इन्फ्लेशन टारगेटिंग। तो ये क्या काम कर रहे हैं? ये इन्फ्लेशन टारगेटिंग कर रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और RBI, reserve bank of India मिलकर इंडिया में मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क के तहत, जो कि 2015-16 में आया था, देश में इन्फ्लेशन टारगेटिंग करते हैं ताकि हमारे देश में क्या बना रहे, प्राइस स्टेबिलिटी, जिससे हमारे देश की इकोनॉमिक ग्रोथ हो। इतना तो हमें समझ आ ही रहा है, ताकि हमारे देश की मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन या मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन सुधर सके, बेटर हो सके। अच्छा, ये हमेशा रेपो रेट को ही क्यों चेंज करते हैं? Repo rate short term interest rate है, इससे मार्केट के अंदर ट्रांसमिशन ऑफ फॉरेन पॉलिसी बहुत तेजी से होती है। अब मैंने एक टेक्निकल वर्ड यूज किया है ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन मतलब फैलना। जैसे हम कोविड किसी को होता है, मास्क उतार के चलेगा, सबसे बात करेगा, हाथ पैर मिलाएगा, गले लगेगा वो व्यक्ति, तो ट्रांसमिट कर देगा सबको वायरस ना। तो वही ट्रांसमिशन टर्मिनोलॉजी मतलब फैलना, किसी चीज को फैलाव। तो मॉनेटरी पॉलिसी का ट्रांसमिशन शॉर्ट टर्म रेट्स, जिसमें स्पेशली रेपो रेट बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से करता है, जिससे हमारी इकोनॉमी में अल्टीमेटली ग्रोथ बढ़ सके, या वैसे तो ग्रोथ बढ़ाने का ही काम है, बट कब समय समय पर जब इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा हो गया है तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। जैसे अभी आरबीआई कोशिश कर रहा है कि इंडिया के अंदर इन्फ्लेशन कंट्रोल हो, ये आपको देखने मिलेगा। आरबीआई के अंदर एक नया प्रोविजन है, ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो कि 2015-16 में ज्वाइन हुआ है इन्फ्लेशन टारगेटिंग के लिए। इंडिया के अंदर टू टू सिक्स परसेंट की रेंज के बीच में इन्फ्लेशन ये टारगेट करेगा, ये आपको बात समझनी है। सर कल जाके ये चेंज भी हो सकता है क्या टू टू सिक्स परसेंट का, या हमेशा फिक्स रहेगा? No, it is bound to change once in every five years, इसके ऊपर रिव्यू किया जाता है, वंस इन एवरी फाइव इयर्स इसको रिव्यू किया जाता है। ये आपको याद रखना, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। वंस एवरी फाइव इयर्स इसको रिव्यू किया जा सकता है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है।
ठीक है जी। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कौन से सेक्शन के बेसिस पे बनता है, एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिए। कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन के बेसिस पे, कितने मेंबर्स हैं इसमें, कितने रेंज पे ये इंटरेस्ट, कितने रेंज पर ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना चाहता है, ये आपको बताना है। तो आपको मैं ये सब समझा चुका हूं that it is it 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 creates a it creates a benchmark, it fixes a benchmark of interest rate, it fixes a benchmark of interest rate. एक क्वेश्चन बन जाए प्रीलिम्स में that all members of monetary policy committee are from RBI, क्या ये सही होगा या ये गलत होगा? और members, all members are ex officio members of monetary policy committee, ऐसा एक ट्रैप क्वेश्चन बन जाए, क्या ये गलत होगा सही होगा? सारे मेंबर्स मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के, नहीं गलत है ना, तीन है एक्स ऑफिशियो मेंबर जिसमें गवर्नर, डेप्यूटी गवर्नर आरबीआई के और एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो कि सेंट्रल बोर्ड के मेंबर हो। अब आपको एक और नई चीज बतानी है कि सेंट्रल बोर्ड क्या होता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अलग अलग एक्टिविटीज को कंडक्ट करने के लिए एक सेंट्रल बोर्ड बनाया जाता है 21 मेंबर्स का, पांच जिसके मेंबर्स आरबीआई के होते हैं और 16 मेंबर्स बाकी सेक्टर से आते हैं। इनका काम होता है आरबीआई की डे टू डे एक्टिविटीज की देखरेख करना। इतना आपको बस अभी के लिए याद रखना है। अच्छा एक बात बताइए, मैंने ये तो बता दिया तीन आरबीआई के होते हैं, ये बाकी तीन कहां से आते हैं? ये सेंट्रल गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट पहले बनाती है सर्च एंड सिलेक्शन कमेटी, कि मान लेते हैं निहारिका, सत्यम, शिवम, इन तीन लोगों को मैंने बोल दिया कि तुम नाम बताओ उन लोगों के जो केपेबल हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर बनने के। ये हो गई सर्च एंड सिलेक्शन कमेटी। ये ढूंढेंगे कौन बनना चाहिए। टेक्निकली हमारे देश के कैबिनेट सेक्रेटरी, कौन? कैबिनेट सेक्रेटरी, वो होते हैं सर्च एंड कैप सेकी, ये होते हैं आपके कैप सेकी, कैप सेकी मतलब cabinet secretary, search and selection committee के हेड। वो सेंटर गवर्नमेंट को रेकमेंड करते हैं कि किसको बनना चाहिए इन तीन पोस्ट पे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का member on behalf of centre government nominated by centre government. ये ऑफिस होल्ड करते हैं चार साल के लिए, फोर इयर्स के लिए, या जब तक इन्हें ऑर्डर ना दे दिया जाए कि अब बस बंद करो। क्या इनको रीअपॉइंट किया जा सकता है? No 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 no, they can not be reappointed. ये एक ट्रैप क्वेश्चन बन सकता है आपका, ये रीअपॉइंट नहीं हो सकते हैं, ये आपको बात समझनी है, ये आपको बात समझनी है। तो ये छह मेंबर्स हैं, क्या इन सब के पास इक्वल वोट शेयर है? हाँ, इन सब के पास इक्वल वोट शेयर है, राइट, ये आपको समझना है। अच्छा, क्या आप जानते हैं अगर इन छह मेंबर्स में से तीन मेंबर प्रेजेंट है तो मीटिंग नहीं होगी। मिनिमम चार मेंबर चाहिए मीटिंग कंडक्ट करने के लिए, कि अगर दो लोगों को बीमार भी हो गए, चार लोग आए हैं तो मीटिंग तब भी हो सकती है, but if it is less than four, no, meeting will not happen. इसको टेक्निकली क्या कहते हैं, पॉलिटी में पढ़ा होगा आपने।
हिंदी में इसे कहते हैं गणपूर्ति, इंग्लिश में इसे कहते हैं कोरम। कोरम चाहिए होता है, चार लोग तो मिनिमम आने चाहिए। There should be at least four members to conduct a meeting. कई बार हो सकता है कि छह मेंबर है, टाई हो जाए थ्री थ्री रेशो में, फिर क्या होगा? फिर ऐसे सिचुएशन में आरबीआई गवर्नर कास्टिंग वोट देंगे, टाई ब्रेकर करेंगे। आरबीआई गवर्नर फिर जो चाहेंगे, आरबीआई गवर्नर बोलेंगे ये होगा तो ये होगा, ये नहीं होगा तो ये नहीं होगा, लाइक दैट। ये आपको समझना है। तो आरबीआई गवर्नर के पास कास्टिंग वोट है। कास्टिंग वोट को वीटो मत समझ बैठना। वीटो का मतलब है कि आरबीआई गवर्नर की मनमर्जी चलेगी, कि आरबीआई गवर्नर बन जाएंगे गाइटोंडे भाऊ की तरह और बोलेंगे कि अपुनिच भगवान है। नहीं, they are not. Veto power नहीं है। वीटो पावर का मतलब कि इनके पास कोई भी डिसीजन ओवर रूल करने की पावर नहीं है। हाँ, टाई ब्रेकर पावर है। तो ये एक ट्रैप क्वेश्चन बन सकता है, ये बात याद रखिएगा। मिनिमम फोर मीटिंग्स हर क्वार्टर में मिलने हो, मिलना होता है ना, मिलने के लिए बोला गया है। और ये आ, हर छः छः महीने में ना एक मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट भी देते हैं, जिसके थ्रू ये बताते हैं कि इन्फ्लेशन का क्या हाल है इकोनॉमी का। ठीक है जी, ये आपको बात याद रखनी है। I hope अब सब आप, आपको अब तक सारी चीजें समझ आ रही हैं। थोड़ी स्पीड ज्यादा लग रही होगी बिकॉज पर्पस ही वही है हमारा। And I hope it you are liking the session today. Alright, moving ahead. अब हम टूल्स पढ़ने जा रहे हैं मॉनेटरी पॉलिसी के। सबसे पहला हो गया क्वांटिटेटिव, जिसमें आरबीआई हमारे देश में मनी सप्लाई की क्वांटिटी बढ़ाने घटाने की कोशिश करता है। और दूसरा हो गया क्वालिटेटिव। अब जैसे आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप सोचते हैं कि मैं दिन का आज बारह घंटे पढ़ूंगा, सुबह से शाम तक बैठूंगा, और सुबह से शाम तक आप किताब लेकर बैठे, ये था क्वांटिटेटिव रिव्यू कि आपने बारह घंटे कुर्सी पर बोझ दिया, बट रियली कितना पढ़े हो, अगर उस एस्पेक्ट को देखेंगे तो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट देखेंगे, है ना। ये आपसे रिलेट करके बताया मैंने। अब आ जाओ आरबीआई के कॉन्टेक्स्ट में। तो ये दो इंस्ट्रूमेंट हैं, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव, जो आरबीआई यूज करता है, जिसके थ्रू इंडियन इकोनॉमी को आरबीआई कंट्रोल या इन ट्रू सेंस मैनिपुलेट कर पाता है। इनके अंदर आपको CRR, SLR, bank rate, repo rate, reserve reverse repo rate, open market operations जैसे अलग-अलग टूल्स देखने मिलते हैं। क्वांटिटेटिव के बारे में पहले बात करेंगे हम, फिर हम क्वालिटेटिव के बारे में बात करेंगे। ठीक है जी, let's start with the quantitative tools. Quantitative मात्रात्मक, अच्छा, तुम में से प्योर हिंदी मीडियम के बच्चे कितने हैं? How many of you are pure Hindi medium? तो बिल्कुल हिंदी के ही वर्ड्स बेटर समझते हैं, हैं मतलब काफी लोग ना, तो मैं साथ साथ हिंदी वर्ड भी बोल रहा हूं आपकी कन्वीनियंस के लिए। मात्रात्मक साधन, ये आपका जनरल टूल है जो आरबीआई यूज करता है ताकि हमारी इकोनॉमी में मनी सप्लाई, पैसे के वितरण को बढ़ा घटा सके, क्वांटिटी वॉल्यूम मनी सप्लाई का बढ़ा घटा सके। इन्हें क्वांटिटेटिव टूल्स कहते हैं। इसमें repo rate, reverse repo rate, SLR, CRR, open market operation, bank rate जैसे अलग अलग इंस्ट्रूमेंट आते हैं। क्या आरबीआई यहां पर डायरेक्टली कुछ चेंज ला रहा है? नहीं, आरबीआई यहां पर इनडायरेक्टली चेंज ला रहा है। आरबीआई बैंकों के थ्रू यहां पर चेंज लाता है, डायरेक्टली आरबीआई कुछ चेंज नहीं ला रहा, इनडायरेक्टली पैसे के सप्लाई को, मनी के सप्लाई को, क्वांटिटी को, वॉल्यूम को चेंज करके, मैनिपुलेट करके। सीधी सी बात है कि हमारी इकोनॉमी में, हमारी अर्थव्यवस्था में कितने वॉल्यूम में, कितनी मात्रा में पैसा घूम रहा है, और वो भी बैंक लोन्स के थ्रू इनडायरेक्टली चेंज करता है। पहला इंस्ट्रूमेंट हम समझने जा रहे हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, repo. LAF, liquidity liquidity adjustment facility. इसके अंदर दो आपको ऑप्शंस देखने मिलते हैं एलएएफ के अंदर। पहला है आपका रेपो। रेपो बताया मैंने री रीपर्चेज ऑब्लिगेशन। दूसरा हो गया रिवर्स रेपो। रिवर्स रेपो, एक है रेपो, दूसरा रिवर्स रेपो। ये एक ऐसा टूल है जिससे बैंक्स को जब भी रिक्वायरमेंट है बोरो कर सकते हैं पैसा, they can borrow money through this agreement, repurchase agreement. और बैंक बेसिकली अगर उधार पे पैसा ले रहा है आरबीआई से तो कुछ गिरवी भी रखना पड़ेगा। और दूसरी सिचुएशन है जहां बैंक आरबीआई को कुछ उधार पे दे रहा है, रिवर्स रेपो अग्रीमेंट के तहत RBI, reserve bank of India उधार लेता है और देता है, कोलैटरल लेता है और देता है। सर ऐसा कैसे हो सकता है? समझा रहा हूं, वही समझा रहा हूं। सबसे पहले रेपो समझते हैं, रीपर्चेस ऑब्लिगेशन। अब यहां पर है आरबीआई, यहां पर है शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स जैसे कि SBI, ICICI, Axis bank etcetera. Schedule commercial banks को चाहिए पैसा, इनको चाहिए पैसा। कहां से लेंगे ये? आरबीआई देगा पैसा।
अब आरबीआई को चाहिए बदले में कोई ना कोई गारंटी, कुछ ना कुछ गिरवी रखेगा आरबीआई, कुछ कोलैटरल रखेगा। वो हो गई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज क्या होती है? सरकार जनता से पैसा उधार पे लेती है बॉन्ड इशू करके, कि गवर्नमेंट ने बोला कि आप और मेरे जैसे लोगों को कि बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, आप गवर्नमेंट को पैसा उधार पे दो, बदले में कागज का टुकड़ा ले लो, गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद लो। अब आप गवर्नमेंट को उधार क्यों दोगे पैसा भैया, आपका क्या फायदा है? Government is the safest investment option. Government भागी थोड़ी ना जा रही है कहीं पे, it is the safest investment option, ठीक है ना। मार्केट लिंक्ड नहीं है, गवर्नमेंट को दिया है पैसा, रेट थोड़ा कम होगा बट सेफ्टी होगी, सिक्योरिटी होगी, आप इसलिए खरीदते हैं। गवर्नमेंट बैंक्स भी खरीदते हैं, प्राइवेट बैंक्स भी खरीदते हैं, बैंक्स भी खरीदते हैं, बेसिकली मैं ये कहना चाह रहा हूं। तो गवर्नमेंट कुछ सिक्योरिटीज अप्रूव करती है, अब वो बैंकों के पास होती हैं, बैंक उन्हीं को गिरवी रख सकते हैं। यहाँ पे बैंकों ने सिक्योरिटीज गिरवी रखकर आरबीआई को दे दिया, आरबीआई के पास अब वो सिक्योरिटी गिरवी है कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, एक साल से कम होगा वो टाइम पीरियड बिकॉज ये शॉर्ट टर्म होता है, three month six months like that, उतने के लिए दे दिया। अच्छा, अब पैसा लिया है तो चुकाना पड़ेगा, तो पैसा तो चुकाओगे, ठीक है जी। तो बेसिकली शेड्यूल कमर्शियल बैंक वापस पेमेंट कर देगा। अब जब भी पेमेंट करेगा तो जो एक्स अमाउंट ऑफ मनी आपने उधार लिया था plus y amount of this rate, repo rate. अब आई बात समझ में। अब समझते हैं कि रेपो रेट अगर, रेपो रेट अगर आरबीआई बढ़ाए घटाएगा, चेंज करेगा, तो इससे क्या होगा। अब ये सारे रेट्स आरबीआई की जैसी वेबसाइट खोलोगे वहां पे लिखे हुए हैं। पॉलिसी रेपो रेट इस टाइम पे 6.25% चल रहा है। चलो जूम नहीं हो रहा, ये बाद में आप देख सकते हैं। I am trying to zoom it, zoom नहीं हो रहा ये। रेपो रेट इस टाइम पे 6.25% है, policy repo rate. There is some problem, ये हो नहीं पा रहा, कोई बात नहीं। मान लेते हैं 6.25% है। अब दो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन हो सकते हैं कि ये बढ़कर इंक्रीज होकर 8% हो जाए या ये डिक्रीज होकर 2% हो जाए। दो ऑप्शन है हमारे पास। रेपो रेट अगर बढ़ा देंगे तो क्या होगा, क्या होगा कि अगर x प्लस वाई पहले लेट से 100 जा रहा था और पहले से 1.75% बढ़ गया, 8% हो गया, पहले से ज्यादा देना पड़ रहा है आपको, तो अब ये 100 का अमाउंट भी बढ़ जाएगा, ये x प्लस y, y भी बढ़ जाएगा।
मतलब बेसिकली अब शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स को आरबीआई से लोन लेना और महंगा पड़ जाएगा। In other words, schedule commercial banks के पास जो पैसा पड़ा था, जो जनता को वो लोन में देता, जो पैसा पब्लिक को लोन में देता, शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स के पास वो पैसा पहले से थोड़ा कम हो जाएगा, बिकॉज अरे यहां पे इंटरेस्ट भी तो देना है। तो इसका क्या बेनिफिट है कि जो बैंक्स हमारे देश में पैसा लोन पे देते हैं लोगों को, अगर बैंक्स के पास पहले से कम पैसा अवेलेबल है तो कम पैसा लोन पे दे पाएंगे लॉजिकली, इसमें रॉकेट साइंस थोड़ी ना है, लॉजिक ही है। और कम पैसा अगर लोगों को लोन पे दे पाएंगे तो उसका इंपैक्ट क्या होगा कि जो मनी सप्लाई मार्केट में पहले से बहुत हाई चल रही थी उसे आप कंट्रोल कर पाओगे। तो क्या कंट्रोल कर पाओगे? हाई मनी सप्लाई को कंट्रोल कर पाओगे, इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर पाओगे। इन्फ्लेशन की सिचुएशन में क्या करना है? रेपो रेट बढ़ाना है। ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। अच्छा सर, सर मंदी के हालात हैं सर, रिसेशन के हालात हैं सर, तब क्या होगा? कोई बात नहीं, मनी सप्लाई तब इकोनॉमी में लो है ना, लोगों के पास बिजनेस करने के लिए पैसा नहीं है, कोई बात नहीं, ये बैंक देंगे पैसा। ये किस लिए? आरबीआई साढ़े छह परसेंट से दो परसेंट कर दे रेपो रेट। अब अगर पहले आपको बहुत सारा पैसा आरबीआई को इंटरेस्ट के तौर पे देना पड़ रहा था, अब उतना नहीं देना पड़ेगा और बैंक्स के पास अब इनफ मनी होगा पब्लिक को लोन में देने के लिए, और वो भी कम इंटरेस्ट रेट पर। People will be interested to jump on the bandwagon, they want to like join it. वो तो चाहेंगे कि हमें जुड़ना है, हमें आना है इसमें, ठीक है ना। उस बेसिस पर आपको देखने मिलेगा कि रेपो रेट हमारे देश के अंदर रिसेशन की प्रॉब्लम या मनी सप्लाई कम हो गया है तो उससे डील कर पाएगा। तो आरबीआई जब इंक्रीज करेगा रेपो रेट, आरबीआई इंक्रीज करेगा तो बोरोइंग करना, जो आरबीआई से पैसा उधार लिया है ना बैंकों ने, वो और कॉस्टली हो जाएगा। इसकी वजह से कमर्शियल बैंक्स के ऊपर एक फोर्स, एक दबाव बनेगा, एक प्रेशर बनेगा इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से कि वो कम पैसा लोगों को लोन में दें। इंटरेस्ट रेट बढ़ा के वो भी तो लोग लोन लेना पसंद करेंगे। आप ज्यादा रेट पे इंटरेस्ट, ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे लोन लेना चाहोगे? खुद अपनी लाइफ से जोड़ के देखो ना, नहीं चाहोगे ना। आप ऐसी सिचुएशन में जब, अ, इकोनॉमी में लोन्स बहुत महंगे हैं, पैसा अवेलेबल नहीं है, तो क्या उस टाइम पे स्पेंडिंग करोगे, खर्चा करोगे? नहीं करोगे। It will discourage you. तो इस मैकेनिज्म के थ्रू आरबीआई इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकता है, मनी सप्लाई को रिड्यूस कर सकता है मार्केट में। और जब आरबीआई को मनी सप्लाई बढ़ानी है, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ानी है, तो रेपो रेट वो रिड्यूस कर दे। ये सिचुएशन आपको समझनी है। ये था रेपो रेट। अब इसके दूसरे पहलू पे चल रहे हैं। अगर किसी को बाय चांस अभी कुछ बहुत मैंने सिंपल वर्ड्स में समझाया, इनकेस क्लियर नहीं हुआ एक बार रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा प्लीज। अब है रिवर्स रेपो रेट। अब यहां पर अदला बदली हो जाएगी और in the terms of Akshay Kumar अब चेंज करते हैं। इधर आरबीआई, इधर शेड्यूल कमर्शियल बैंक। अभी तक क्या हो रहा था, शेड्यूल कमर्शियल बैंक पैसा उधार ले रहा था, अब ये उधार देगा, अब ये पैसा उधार देगा। और आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवी रखेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवी रखेगा, कोलैटरल पे देगा, गिरवी रखेगा। और ये कौन से रेट ऑफ रिटर्न पे, कौन से रेट ऑफ इंटरेस्ट पे सब होगा, रिवर्स रेपो रेट के बेसिस पे सब होगा, रिवर्स रेपो रेट के बेसिस पर होगा। अच्छा, ये भी ठीक है। अब ऐसी सिचुएशन के अंदर जहां रिवर्स रेपो रेट है, ये एक फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और अभी कितना है, अभी आपको देखने मिलेगा फिक्स्ड रिवर्स रेपो रेट 3.35% है फिलहाल का, ये आज का रेट है, लेटेस्ट, बिल्कुल ताजा ताजा। अब ऐसी सिचुएशन में ये आरबीआई को पैसा दे रहा है, बदले में आरबीआई से कुछ गिरवी ले रहा है, और आरबीआई इन फ्यूचर वो पैसा रिटर्न करेगा शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स को। तो आरबीआई क्या कर रहा है, RBI basically schedule commercial banks के पास जो पैसा था उसे एब्जॉर्ब कर ले रहा है टेक्निकली। तो दिख रहा है आपको ये एब्जॉर्प्शन चल रहा है जी पैसे का, कि इनके पास एक्सेस मनी था या कुछ पैसा पड़ा था, उसे अपने पास एब्जॉर्ब कर ले रहा है, ताकि मार्केट के अंदर या तो लिक्विडिटी कम हो जाए या लिक्विडिटी उतनी रहे। अगर ये आप बढ़ा दोगे या घटा दोगे तो कुछ तो इंपैक्ट आएगा ना। अब वही देखने जा रहे हैं क्या इंपैक्ट आएगा। तो एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट है जिसमें आरबीआई एब्जॉर्ब कर रहा है लिक्विडिटी बैंक से और गिरवी रख रहा है एलिजिबल गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को, जो भी आरबीआई ने डिसाइड किया एलिजिबल होंगी। तो बेसिकली ये इंटरेस्ट रेट वो रेट है which RBI pays the commercial banks when they give their excess cash to the RBI. Simple सी बात है। अब आप पूछोगे शेड्यूल कमर्शियल बैंक का क्या फायदा है? भैया इसको इंटरेस्ट मिलेगा ना। आज अगर 3.35% रेट है तो दो सिचुएशन हो सकती है, या तो इसे बढ़ा के लेट से एग्जांपल ले रहा हूं 8% कर दो, या तो घटा के एक 1% कर दो। दोनों पॉसिबल है, प्रोबेबिलिटी दोनों की है ना, ठीक है ना, ऐसा हो सकता है। तो जब आरबीआई इंक्रीज कर रहा है रिवर्स रेपो रेट, तो क्या कर रहा है कि बैंक को अब तक अपना पैसा उधार पे देने पे 3.35% मिलता था, अब बैंक की बल्ले बल्ले हो गई, अब बैंक को मिल रहा है 8%। क्या हो गई बैंक की बल्ले बल्ले, 8% हो गया। ओ मौज है यार, आरबीआई को दे दो सारा पैसा, पब्लिक को लोन देंगे ही नहीं, पब्लिक को लोन देंगे ही नहीं।
तो ये आरबीआई ने षड्यंत्र रचा था। आरबीआई के गवर्नर ऐसे सोच रहे होंगे, हा, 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 हमारा षड्यंत्र पूरा हुआ, हम चाहते ही नहीं थे पब्लिक को पैसा मिले, तो इसलिए हमने बैंक को higher rate of interest offer किया। तो बैंक्स किसको प्रेफर करेंगे उधार देना इस टाइम पे? आरबीआई को, इंस्टेड ऑफ द पब्लिक और द बिजनेसेस और the consumers like you and I. आप और मेरे जैसे लोगों को देने के बजाय आरबीआई के पास रखेंगे। इसलिए ये इतना ज्यादा होता नहीं है, क्योंकि आरबीआई चाहता है कि लोन किसको मिले, हमें मिले। हमें लोन मिलेगा, बिजनेस करेंगे, घर खरीदेंगे, गाड़ी खरीदेंगे, देश तरक्की करेगा, तो इसलिए इतना ज्यादा नहीं होता है। दूसरी सिचुएशन है रिड्यूस करने की। अगर रिड्यूस कर दिया तो क्या होगा? अब मतलब किसी बैंक, कहते हैं ना मती मारी गई, किसी बैंक की मती मारी जाएगी कि अगर वो आरबीआई के पास पैसा जमा करा रहा है, एक परसेंट मिल रहा है यार, इतने का क्या फायदा, एक परसेंट भी क्यों दे रहे हो, कुछ मत दो। तो शेड्यूल कमर्शियल बैंक तब चाहेगा कि पब्लिक को ज्यादा से ज्यादा लोन लो। तो आरबीआई अगर रिवर्स रेपो रेट रिड्यूस कर रहा है तब भी आरबीआई, आरबीआई षड्यंत्र रच रहा है कि अब तो पैसा हमारे पास आएगा नहीं, अब तो मजबूरन इन्हें पब्लिक को लोन पे देना होगा और पब्लिक को ज्यादा पैसा लोन पे मिल पाएगा। तो जब आरबीआई मनी सप्लाई रिड्यूस करना चाहता है, लिख देते हैं आपके लिए चीज, मनी सप्लाई रिड्यूस करना चाहता है तो वो क्या करेगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा। और जब मनी सप्लाई बढ़वाना चाहेगा तो interest rate, reverse repo rate घटवा देगा। आई बात समझ में? ये है कॉन्सेप्ट यार, इसमें क्या मुश्किल था, इसमें क्या मुश्किल था, कुछ भी था मुश्किल? सिंपल है। तो ये शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट होता है। दूसरा है आपका बैंक रेट, ये लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट है। बैंक रेट ये लॉन्ग टर्म है, एक साल से बड़े समय के लिए। ये इंटरेस्ट रेट आरबीआई डिसाइड करता है ताकि आरबीआई पब्लिक को किस रेट पर लोन मिले, home loan, car loan, like long term interest rates basically, वो डिसाइड करेगा। तो आरबीआई किस बेसिस पर, आरबीआई, ये आरबीआई है, ये वो रेट है जिस बेसिस पर हमारे देश के शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स, हमारे कमर्शियल बैंक्स और बाकी जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो इस रेट के आधार पर लोगों को लोन देंगे, पब्लिक को, आपके और मेरे सी पब्लिक को, जिसका मतलब it is the rate which RBI और the central bank charges for lending the funds to commercial banks.
और इसको क्या कहा जाएगा? इसको बैंक रेट कहा जाएगा। इसके तहत कोई रेपो वेपो की तरह कोई रीपर्चेज अग्रीमेंट नहीं होता, इसलिए रीपर्चेज अग्रीमेंट जो है वो सिर्फ लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी में है। लिक्विडिटी एडजस्टमेंट नाम ही कितना प्यारा है, वहां पर आप लिक्विडिटी एडजस्ट कर रहे थे, तरलता, मनी सप्लाई, लिक्विडिटी समझते हो ना, मनी सप्लाई, इकोनॉमी में कितना पैसा फैल रहा है, कितना पैसा घूम रहा है, उसको एडजस्ट कर रहे थे वहां पे। यहां पर आप बैंक रेट के थ्रू लोगों को लोन कितने रेट पे, किस इंटरेस्ट रेट पे मिलेगा वो डिसाइड कर रहे हो। It means the rate which the central bank charges for lending funds to the commercial banks, this is known as the bank rate, जो बैंक चार्ज करता है, राइट। सीधी सी बात है, कोई रीपर्चेज अग्रीमेंट नहीं है, कुछ गिरवी नहीं रखना, कोई सिक्योरिटी खरीदनी बेचनी नहीं है, कुछ नहीं है यहाँ पे इन्वॉल्व, ठीक है ना। जब भी बैंक के पास शॉर्टेज है पैसे की, रिजर्व की शॉर्टेज है, आरबीआई के पास जा सकते हैं। आरबीआई को इसीलिए तो लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट कहा जाता है कि जब कोई नहीं मदद करने को तब आएगा आरबीआई आगे। आरबीआई बेसिकली चाहता है कि मार्केट के अंदर लिक्विडिटी बैलेंस्ड रहे, ना बहुत ज्यादा हो और ना ही बहुत कम हो। Neither it should be very high, excessively high, nor should it be very low, excessively low. बहुत ज्यादा भी नहीं, बहुत कम भी नहीं, ठीक है ना। अब क्लियर हो गया रेपो रेट बैंक रेट का फर्क? अभी भी नहीं हुआ, पता है मुझे, तुम, तुम चार बार जब तक रिपीट नहीं करवाओगे तब तक मजा नहीं आएगा तुम्हें, खाना नहीं हजम होता तुम्हारा। तो एक तरफ रेपो रेट, क्या बोला मैंने, वहां पर रीपर्चेज ऑब्लिगेशन है, सिक्योरिटीज खरीदी बेची जा रही है, खरीदी बेची जा रही है, कोलैटरल रखा जा रहा है, यही तो ट्रिक बना देगी वो यूपीएससी, यही तो ट्रिक बनाएगी। यहां पे गिरवी रखा जा रहा है भाई, खरीदा बेचा नहीं जा रहा, गिरवी रखा जा रहा है। ये बात याद रखनी है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को। बैंक रेट में कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटी कोलैटरल के तौर पे है? नहीं। बैंक रेट बेसिकली चार्ज किया जा रहा है कमर्शियल बैंक से। सेंट्रल बैंक उस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कमर्शियल बैंक को बोल रहा है कि पब्लिक को लोन पे दो। रेपो रेट शॉर्ट टर्म है, bank rate long term instrument है, ये फर्क है। समझ आया, क्लियर हुआ सबको? अगर बाय चांस कोई दिक्कत रह गई है तो I will take your doubts in the end, don't worry, ठीक है ना। आरबीआई नोट छापेगा भैया, आरबीआई नोट ना बहुत संभल संभल के छापता है। एक लिमिट से ज्यादा आरबीआई ने नोट छाप दिए तो वेनेजुएला और जिम्बाब्वे जैसा एपिसोड इंडिया में हो जाएगा। अब आप सोचो नोट छापना कितना आसान है, छाप दो करोड़ों लाखों करोड़ों के नोट छाप दो, बट सप्लायर्स और सेलर्स वो बेवकूफ थोड़ी ना है, वो प्राइस बढ़ा देंगे, मार्केट रेट्स बढ़ा देंगे, इन्फ्लेशन बढ़ने लगेगा। तो इसको डेफिसिट फाइनेंसिंग कहते हैं। ये हम पब्लिक फाइनेंस वाली क्लास में पढ़ेंगे, डेफिसिट फाइनेंसिंग।
जहां पे तुम नोट छापते जाओगे, छापते जाओगे, छापते जाओगे, सप्लायर सेलर्स वो चीजों के इंटरेस्ट, जो चीजों के प्राइसेस हैं, नॉट इंटरेस्ट, प्राइसेस, वो बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे। फिर क्या फायदा होगा? फिर ना बैग भर के, झोला भर के खरीदने, एक ब्रेड का पीस खरीदने जाना। तो इसलिए deficit financing is never a good option, is it is never a good option. ठीक है, आगे चल रहे हैं हम, दो टर्मिनोलॉजीज हमें समझनी है, सीआरआर और एसएलआर। इसे समझाने से पहले एनडीटीएल पढ़ाया था आपको मैंने, net demand and time liability, और मैंने बताया था डिमांड एंड टाइम डिपॉजिट क्या होता है। देखो नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी समझो, यह है आईसीआईसीआई बैंक, इसके पास कस्टमर कुछ एक लाख करोड़ रुपए जमा करा रहे हैं। आईसीआईसीआई बैंक इसमें से कुछ पैसा आरबीआई के पास जमा करा देगा, कुछ पैसा अदर बैंक्स के पास जमा करा देगा। हम मानते हैं आरबीआई के पास दस लाख जमा करा दिया, दस नहीं दस हजार, दस हजार करोड़ जमा करा दिया, और बाकी बैंकों के पास पांच हजार करोड़ कमा दिया, पांच हजार करोड़ जमा करवा दिया। तो रिमेनिंग कितना हुआ? One lakh minus ten thousand minus five thousand, कितना बचा? एटी फाइव थाउजेंड करोड़, जो कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म या डिमांड डिपॉजिट और टाइम डिपॉजिट्स में बटा हुआ है। आप और मेरे जैसे लोग बैंक में पैसा जमा कराते हैं, डिमांड डिपॉजिट या टाइम डिपॉजिट में कराते हैं। वो हो गया net demand and time liability. और मैं लायबिलिटी वर्ड क्यों यूज कर रहा हूं? जिस दिन मैंने बैलेंस शीट एसेट लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट समझाया था तब मैंने बता दिया था, बैंकों के लिए आपका डिपॉजिट का पैसा लायबिलिटी होता है और हमारे लोन का पैसा एसेट होता है। ये बताया है मैंने, आज कोई नई चीज नहीं बता रहा हूं। एनडीटीएल ये समझ आया? तो अब समझ आएगा एसएलआर और सीआरआर क्या होता है। अब आपने तो बैंक में पैसा जमा करा दिया, अब वो बैंक सारा पैसा लोन पे डाल देगा, लोन दे देगा कस्टमर्स को, तो बैंक क्या बना? ठन ठन गोपाल, बैंक के पास तो कोई पैसा बचा ही नहीं है। ऐसी सिचुएशन में बैंक क्या करेगा? ऐसी सिचुएशन में बैंक के पास कुछ जब बचा ही नहीं है तो बैंक से आप कल एटीएम में विड्रॉ करने के लिए कार्ड डालोगे अपना, मशीन में लिखा आएगा नो मनी, उस मशीन को तोड़ दोगे कि नहीं तोड़ोगे? गुस्से में तोड़ दोगे ना, मतलब आप लोग बहुत ज्यादा नाखुश होगे ना। आप अपना पैसा विड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हो, बैंक कह रहे नहीं है, और व्हाट डू यू मीन नहीं है, दो देना पड़ेगा।
तो इसलिए बैंक को कुछ पैसा रखना पड़ता है अपने पास ताकि स्टेबिलिटी बनी रहे और बैंक रन की सिचुएशन ना हो, और बैंक रन की सिचुएशन ना हो। तो सीआरआर ये आपका मिनिमम डिपॉजिट अमाउंट है जो कि कमर्शियल बैंक्स को, it is the amount of minimum deposit which commercial banks have to maintain with RBI. CRR एक ट्रिक सिखाऊं, एसएलआर मतलब सेल्फ, सीआरआर आरआर है ना इसमें मतलब आरबीआई। ये एक ट्रिक है, रट लेना इसे, काम आएगा। सीआरआर में आप आरबीआई के पास पैसा रख रहे हो, एसएलआर में आप खुद के पास, सेल्फ के पास पैसा रख रहे हो। ये वो डिपॉजिट अमाउंट है जो बैंक्स को आरबीआई के पास मेंटेन करना पड़ रहा है सीआरआर। ये वो कैश का अमाउंट है जो आरबीआई के रिजर्व में रख रहे हो। बैंक क्या कर रहा है, आरबीआई के रिजर्व में रख रहा है, आरबीआई के रिजर्व में रख रहा है against the net demand and time liability it has received. कि इनके पास 85,000 की एनडीटीएल थे, आरबीआई ने बोला उसमें से निकाल के 5,000 करोड़ हमारे पास रखो, हमारे रिजर्व में, हमारे रिजर्व में। आज है सीआरआर 4.5%। तो टेक्निकली अगर 10,000 करोड़ किसी बैंक के पास आया तो उसका 4.5% उसे आरबीआई के पास रखना होगा। ये आज का रेट है। अच्छा, 4.5% रखना है आरबीआई के पास, ये तो बहुत क्लियर है, हमको अच्छे से समझ आ गया। Net demand and time liability का परसेंटेज है ये, ये भी समझ आ गया। पर इसका एप्लीकेशन क्या है? अभी कितना इंटरेस्ट रेट दिखाया आपको? 4.5। अगर आरबीआई चाहे तो दो चीजें कर सकती है, इंक्रीज एंड डिक्रीज। इंक्रीज कर दिया, मान लो 10% कर दिया, ऐसे केस में क्या होगा? इंक्रीज कर दिया, आरबीआई कह रहा है कि 10% रखो, जो भी पैसा तुम्हारे पास आया हमारे पास रिजर्व में। तो पहले से बैंक ज्यादा पैसा लोगों को लोन में दे पाएगा या कम पैसा लोगों को लोन में दे पाएगा? ये रेड कलर का एरो दिखा रहा है कम पैसा लोन में दे पाएगा, क्योंकि पहले से कुछ पैसा आपको अब रिजर्व में ज्यादा रखना पड़ रहा है आरबीआई के पास, and this reserve value has increased. अच्छा ठीक है सर, इसका रिवर्स पॉसिबल है? अगर सीआरआर गवर्नमेंट घटा दे, 2% कर दे, तो फिर क्या होगा कि पहले 4.5% रखना पड़ता था, अब 2% रखना पड़ रहा है। तो जो एक्सेस 2.5% है वो अब मार्केट में बैंक लोन पे घुमा सकते हैं। तो इससे मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ेगी घटेगी? ये ग्रीन एरो किस लिए बना है? यही सिग्निफाई करने के लिए बना है, बढ़ेगी।
बढ़ेगी, तभी बनाया है। तो मतलब आपको जो मैंने बात समझाई कि इंक्रीज करोगे तो लिक्विडिटी कम होगी, डिक्रीज करोगे तो लिक्विडिटी ज्यादा होगी, पूरे लॉजिक से समझा दिया है, इजी पीजी। ठीक है जी, आगे चले। सीआरआर हमने देखा, सीआरआर पे क्या कोई इंटरेस्ट मिलता है बैंक को कि तुमने खाली पैसा जाके आरबीआई की तिजोरी में रख दिया, तुम्हें बदले में कुछ मिल रहा है? बदले में कुछ मिल रहा है क्या? इस पे भी क्वेश्चन बनता है। I am making this big cross to signify no, you don't get anything, कुछ नहीं मिलेगा। Banks do not earn any interest on this money. CRR आपने उधार थोड़ी ना दिया है, आपने तो रिजर्व में रख दिया ना, उस पर क्या पैसा कमाओगे? कहां रिजर्व, कहां कहां आपने लोन पे दिया है? रिजर्व में रखा है यार। अगर सीआरआर हाई है तो कमर्शियल बैंक्स की कैपेसिटी लोन क्रिएट करने की कम हो जाएगी। सीआरआर लो है तो कमर्शियल बैंक्स की capacity to create credit in the economy will be high. ये तो सही है भाई, समझ आई? इन पे क्वेश्चन बनते हैं। सीआरआर बैंक खुद अपने पास नहीं रखता, आरबीआई के पास सेंड करता है। बट एक प्रोविजन है, कुछ सिचुएशंस में आरबीआई अलाउ कर सकता है कि ये बैंक अपने खुद के तिजोरी में, खुद के वॉल्ट में भी ये पैसा अलग से रख ले on behalf of RBI in certain situation. अब मणिपुर में एक ब्रांच है बैंक की, उसको मुंबई आरबीआई के पास पैसा भेजना पड़ेगा। It is better to keep it with itself. इतना दूर कहां भेजोगे भाई पैसा, कितना खर्च हो जाएगा पैसा, मत करो ना। ओके, हाँ, एनडीटीएल का परसेंटेज होता है net demand and time liability का। ये आपका क्वेश्चन मैंने जवाब दे दिया बेटा, ठीक है जी। तो कुछ सिचुएशन में आरबीआई के पास और सेल्फ के पास भी रख सकते हो। दूसरी सिचुएशन एसएलआर, ये वो परसेंटेज है टोटल जो एनडीटीएल है हमारा, net demand and time liability या टोटल पब्लिक डिपॉजिट्स, जो बैंक्स को अब किसके पास मेंटेन करके रखना पड़ रहा है, सेल्फ, खुद के पास। It is the percentage of total deposit which banks have to maintain at any point of time with itself. तो टेक्निकली एनडीटीएल का वो शेयर जो बैंक को अपने तिजोरी में रखना पड़ रहा है या कुछ लिक्विड एसेट्स के अंदर इन्वेस्ट करना पड़ रहा है। लॉजिक समझो, लिक्विड एसेट का मतलब होता है वो एसेट जिनको तुरंत इस्तेमाल कर सकते हो। कैश सबसे ज्यादा लिक्विड है, गोल्ड थोड़ा कम लिक्विड है क्योंकि उसे बेचना पड़ेगा, कैश में कन्वर्ट करवाना पड़ेगा। कंपनी के शेयर थोड़े और कम इलिक्विड है, कम लिक्विड है या इलिक्विड है क्योंकि शेयर्स बेचने में टाइम लगता है, खरीदने वाला ढूंढना पड़ेगा। और प्रॉपर्टी तो सबसे ज्यादा इल लिक्विड या सबसे कम लिक्विड है। प्रॉपर्टी बेचने में कितना टाइम लगता है, अलग अलग डीलर से मिलो, अलग अलग पर्सन पार्टी से मिलो, समझ पा रहे हो? तो लिक्विडिटी का डाउनवर्ड कर्व एक तरीके से बताया मैंने आपको।
तो इनको कुछ सिक्योरिटीज हैं आरबीआई के द्वारा जो अप्रूव्ड होती हैं, कुछ शेयर्स हो सकते हैं, बॉन्ड्स हो सकते हैं, उनके अंदर पैसा मेंटेन करके रखना पड़ता है। या तो कैश में रखेंगे या तो गोल्ड भी एक अच्छा ऑप्शन है। ठीक है, गोल्ड भी काफी लिक्विड होता है, गोल्ड भी एक अच्छा ऑप्शन है, not as liquid as cash but good option. तो ये आप आरबीआई के पास नहीं रख रहे हो, banks they are keeping it with themselves, खुद के पास रख रहे हैं। ये बात क्लियर हुई? ये खुद के पास रख रहे हैं, ये आरबीआई के पास नहीं है। As per the amendment of Reserve Bank of India Act, Banking Regulation Act, जो अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले हुआ था, एसएलआर 0 से 40% के बीच में हो सकता है। आज रेट 18% है, बट ये 0% से 40% के बीच में हो सकता है। आज 18% है टुडे, अगर आज का आप देखेंगे तो आज 18 है। गवर्नमेंट अगर चेंज कर दे इसको, लेट से 40 ही कर दे, 0 कर दे या 40 कर दे, अब क्या होगा? अगर 0 कर दिया तो क्या होगा? ऐसी सिचुएशन में क्या होगा? ऐसी सिचुएशन के अंदर जब आपने एसएलआर घटा दिया, रिड्यूस कर दिया, मतलब अब बैंक्स को खुद के पास जो पैसा रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी, कंपल्जन होता था, अब वो खत्म हो जाएगा। अब अगर कंपल्जन खत्म हो जाएगा, इसका मतलब है कि वो लोगों को लोन में दे पाएगा। अगर लोगों को लोन दे पाएगा तो इससे क्या होगा? हमारे देश में लिक्विडिटी बढ़ेगी घटेगी? मनी सप्लाई बढ़ेगी घटेगी? मनी सप्लाई बढ़ेगी। मनी सप्लाई बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगा? इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी, लोगों की कंजम्पशन बढ़ेगी, आउटपुट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, ग्रोथ बढ़ेगी और इंटरेस्ट रेट कम है। सिंपल, इससे क्या सिंपल हो सकता है? 40% कर दिया, पहले से अब और ज्यादा पैसा आपने बोल दिया कि हमें अब अलग से रखना पड़ रहा है, लोन में नहीं दे सकते। इससे क्या होगा? इससे मनी सप्लाई कम होगी, इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएंगे, consumption, investment, output and growth, ये वर्ड्स आपके एग्जाम में यूज हो सकते हैं। Consumption, investment, output and growth, CIOU, ये घट जाएगा। ये वर्ड्स यूज हो सकते हैं, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ये गारंटी है। तो सीआरआर और एसएलआर रेगुलेट करते हैं लिक्विडिटी हमारी इकोनॉमी में, बिल्कुल करते हैं जी। कितना क्रेडिट क्रिएशन, कितना उधार आप लोगों को दोगे, ये भी रेगुलेट होता है, बिल्कुल होता है जी। एसएलआर सीआरआर बढ़ाओगे, मनी सप्लाई कम हो जाएगी बैंकों के पास, उसका उल्टा करोगे सीआरआर एसएलआर घटाओगे, कम करोगे, रिड्यूस करोगे, मनी सप्लाई बढ़ जाएगी। तो एक रिवर्स रिलेशनशिप देखने मिल रहा है दोनों के बीच में, राइट। ये आपको बात समझनी है, ओके। तो अब no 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 upper limit ऐसा कुछ सच, ऐसा सच नहीं है, पर एक लिमिट तक गवर्नमेंट कंट्रोल करके रखने की कोशिश करती है। सीआरआर और एसएलआर का फर्क, पहले सीआरआर, बैंक्स को सीआरआर आरबीआई के पास रखना होता है, खुद के पास भी कुछ सिचुएशन में रखा जा सकता है। एसएलआर बैंक्स को लिक्विड एसेट में खुद के पास रखना होता है, आरबीआई अप्रूव्ड सिक्योरिटीज में, जिनको मार्केटेबल सिक्योरिटी, मार्केट में बेचने योग्य सिक्योरिटीज कहा जाता है, गोल्ड में या कैश में। एसएलआर बैंक खुद के पास रखता है। सीआरआर पे बैंक कुछ नहीं कमाता, एसएलआर पे कुछ ना कुछ कमा सकता है। गोल्ड की वैल्यू बढ़ती घटती रहती है। मान लो गोल्ड खरीदा था थर्टी थाउजेंड पे, आज मार्केट रेट फिफ्टी थाउजेंड हो गया, वो ट्वेंटी थाउजेंड आरबीआई का सरप्लस है, जिसको देख के सेंटर गवर्नमेंट की लार टपकती रहती है, हमें लाओ, हमें दो पैसा, सरप्लस है ना आपके पास, हमें दो। आरबीआई की लार टपक, सेंटर गवर्नमेंट की लार टपकती है। मतलब basically I I I used a little you know such words to explain things to you कि सेंटर गवर्नमेंट आरबीआई से कई बार यही सरप्लस मांगती रहती है, या फॉरेन सिक्योरिटीज के या फॉरेन करेंसीज के रेट में जो चेंज आता है, डॉलर सस्ते पे खरीदा था, डॉलर का रेट बढ़ गया, बेचकर पैसा कमा लेगा आरबीआई एक तरीके से। एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, बस अभी इतना ही याद रखो। सीआरआर जो है आपका, ये लिक्विडिटी कंट्रोल, सीआरआर जो लिक्विडिटी कंट्रोल करने में हेल्प करता है आरबीआई के पास कैश को ट्रैप करके। एसएलआर भी क्रेडिट ग्रोथ को कंट्रोल करता है और कोशिश करता है कि इकॉनमी में पैसे जो लोन के तौर पे लोगों को दिए जा रहे हैं उनकी एक लिमिट इंक्रीज कर सके या डिक्रीज कर सके। ये सीआरआर और एसएलआर है और ये भी क्वांटिटेटिव टूल्स हैं। अगला ओमो, ओमो क्या होता है, फिर एलटीआरओ भी देखेंगे, ओपन मार्केट ऑपरेशन। सर ये किसका ऑपरेशन किया जा रहा है यहाँ पे? ओपन मार्केट ऑपरेशन, यहाँ पे किसका ऑपरेशन हो रहा है? ऑपरेशन मतलब कुछ एक्टिविटी हो रही है। ऑपरेशन का टेक्निकल मीनिंग ये है, कोई ना कोई एक्टिविटी हो रही है, कुछ खरीदा बेचा जा रहा है। क्या खरीदा बेचा जा रहा है? RBI on one hand is buying something, on the other hand it is selling something. एक चीज एक बार में होती है। और किससे खरीदा बेचा जाता है? शेड्यूल कमर्शियल बैंक से। क्या खरीदा बेचा जाता है? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, सरकारी प्रतिभूतियां।
आरबीआई बाय करती है शेड्यूल कमर्शियल बैंक से या आरबीआई सेल करती है शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स को ओपन मार्केट ऑपरेशन की एक्सरसाइज के दौरान। फाइनेंशियल मार्केट में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ऐसे खरीदी बेची जाती है। इससे क्या इंपैक्ट होता है? मनी सप्लाई पे इंपैक्ट होता है हमारी इकोनॉमी में। कैसे होता है? जब मान लो मार्केट में बहुत ज्यादा मनी सप्लाई है, मतलब मार्केट में बहुत ज्यादा लिक्विडिटी है, बहुत पैसा है लोगों के हाथ में। आरबीआई को दिखेगा इतना पैसा लोग हाथ में लेके घूम रहे हैं, बर्दाश्त नहीं, हमें बर्दाश्त नहीं कर सकता, इतना पैसा लोगों के हाथ में नहीं देख सकता आरबीआई। रीजन क्या है? क्योंकि वो excess money will create inflationary pressure, महंगाई बनाएगा ना वो। तो आरबीआई क्या करेगा जब बहुत ज्यादा लिक्विडिटी है मार्केट में, आरबीआई, आरबीआई कहेगा ऐसा है, सुनिए सुनिए जरा, ऐसा है कि हम आपको कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बेच रहे हैं जिसपे हाई इंटरेस्ट रेट देंगे, और क्योंकि ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो सेफ इन्वेस्टमेंट है, रेगुलर इनकम मिलेगी आपको, बढ़िया चीज है, इसमें इन्वेस्ट कर लो, बढ़िया चीज है, इन्वेस्ट कर लो आप। और शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स बोलेंगे कि ठीक है, हमें क्या दिक्कत है, सानू की प्रॉब्लम दे दो भैया, हमको क्या दिक्कत है, ले लो कैश ले लो हमसे। तो ये आरबीआई का षड्यंत्र था हमारे से कैश सोखने का। क्यों? मनी सप्लाई कम करनी है, मार्केट में बहुत ज्यादा स्प्रेड हो चुकी है, तो कैश ऐसे आरबीआई क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, तब, तब बाय करेगा ये ओपन मार्केट ऑपरेशन में। बाइंडिंग एज सच नहीं होता, पर आरबीआई बहुत ल्यूक्रेटिव ऑफर्स देता है, और कई बार आरबीआई के गवर्नर कहते हैं प्लीज ऐसा कर लो, but in, in, in strict terms ऐसा कोई बाइंडिंग नहीं होता, और नॉर्मली आरबीआई के साथ बैंक्स कोऑपरेट करते ही हैं, राइट। तो ये आपको ध्यान रखना है। आरबीआई क्या करता है, इट सेल सिक्योरिटी ताकि वो एब्जॉर्ब कर ले जो भी एक्सेस लिक्विडिटी मार्केट में है, जितना पैसा मार्केट में है। अच्छा, बाय कब करेगा, खरीदेगा कब, खरीदेगा कब, ये बताओ, खरीदेगा कब? जब मार्केट के अंदर लिक्विडिटी कम है और उसे बढ़ाना है, तो कहेगा एक, एक बात बताओ, तुम्हारे पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पड़ी है schedule commercial banks? Schedule commercial bank कह रही है हमारे पास पड़ी है, बहुत सारी है, जितनी चाहिए ले लो, लाओ। ये देखो आपके सामने गवर्नमेंट सिक्योरिटी उड़ के पहुंच गई आरबीआई के पास। अब आरबीआई बदले में क्या देगा? आरबीआई देगा नोटों का थैला।
बैंक्स को, और उस बैंक, उन नोटों के थैले से बैंक आप और मेरे जैसे ग्राहकों को लोन में पैसा देंगे, और इससे मनी सप्लाई जो इकोनॉमी में रिड्यूस हो गई थी वो वापस इंक्रीज हो जाएगी। Why open market operations? Because इससे ये सबसे डायरेक्टली अवेलेबल, सबसे इजीली अवेलेबल है, सबसे ज्यादा डायरेक्टली इंपैक्ट करता है मार्केट को। Repo rate, reverse repo rate भी अपनी जगह है, बट यहाँ बैंक्स के पास डायरेक्ट आप लिक्विडिटी दे रहे हो ना, बैंक्स को डायरेक्टली पैसा दे रहे हो। जैसे अभी रिपब्लिक डे सेल के तहत फाउंडेशन बैच 3 आया है हमारा 2024 प्रिपरेशन का। आप जब भी ये सेशन।